हमारे आज इस गेमिंग अपडेट की वीडियो से आप सब को जानने को मिलेगा फाल लाइट 84 का अपकमिंग अपडेट जिसमें बताए जा रहा है नया मैप जो है एड़ हो जाएगा कारेक स्टीट का 1.2.2 अपडेट प्लैंट वर्सेस जॉंबिस 3 भी लाउंच हो चुका है क्या हम सब इस गेम को डाउनलोड करके खेल पाएंगे इंडिया से और आखिर में जाते जाते आपको जानने को मिलेगा कॉमाइंड एंड कॉंग के लीजियन का पहला बीटा तो वीडियो को सुरू करते हम कारेक स्टीट के आए हुए नए अपडेट से आपको पता है 1.2.0 अपडेट जो है इस गेम में काफी बड़ा था लेकिन उसे करने के बाद बहुत सारे गेम में प्रॉब्लिम भी आ चुके थे लेकिन अभी फिलाल 1.2.2 वर्सन वाला अपडेट रोल आउट हो चुका है अगर आप अपडेट को नहीं कियो जल से जल कर लो अपडेट साइज अराउंड 553 आपको गूगल प्ले स्टोर से करना है और इन गेम आपको 140 MB डाउनलोड करना पड़ेगा तब जाके आप गेम में लॉगिन कर पाओगे अब ये अगर पूछोगे कि गेम में नया क्या है नया कुछ नहीं है सिर्फ कार के बिहवियर को थोड़ा चेंज किये हैं अब क्या चेंज हुआ है ये तो गेम खेलने के बाद ही आपको पता चलेगा गेम के लीडर बोर्ड को भी थोड़ा इनहांस किये हैं और जो टायर आप पर्चेस किये थे इस से पहले यानि इस अपडेट से आने से पहले आपको गेम में सो नहीं कर रहा था उसे भी फिक्स कर दिया गया है लेगिन घुमा फिरा के हम सब को चाहिए गेम का अप्टिमाइज़सन जो अब तक तो नहीं किया गया है और अगर आप पूछोगे कि 4GB RAM में ये गेम अभी चल जाएगा इसका गैनेटी तो में नहीं दे सकता आप सबको पता है 6GB, 8GB RAM में भी ये गेम अच्छे से नहीं चलता है तो 4GB में कैसे ही चल पाएगा हमारा इस वीडियो का दूसरा अपडेट आप सबको बहुत ही ज़्यादा खुश करने वाला है क्योंकि अगर आप Plant Vs. Zombies सीरीज के बहुत बड़े फैन हो एक नए गेम का इंतजार कर रहे हो तो ये इंतजार आपका खतम हो जुका है क्योंकि Electronic Arts के तरफ से Plant Vs. Zombies के Part 3 को रिलीज कर दिया गया है हमारे Mobile Devices के लिए लेकिन Unfortunately अभी के लिए इंडिया में ये गेम रिलीज नहीं हुआ है लेकिन अगर आप इस गेम को डाउनलोड करना चाते हो कॉमेंट करो इसके अपर डेडिकेट वीडियो जरूर बनाएंगे और उसमें आपको बता देंगी इस गेम को कैसे और कहां से डाउनलोड करके आपको खेलना है और जो आउन स्कीन आप गेमपले देख पा रहे हो इसी गेम का गेमपले है यार खेलने में बहुत ही ज़दा मज़ा आ रहा है नॉस्टलिय फिल्म मिल रहा है क्योंकि इस गेम को हम पहले भी खेल चुके हैं अभी के लिए गेम फिलिपिन्स और उस्टलिया और उनाइटेट किंडम में ही रिलेस किया गया है वीडियो का तीसरा अपडेट आ रहा है और एक नहीं गेम से अगर आपको याद होगा कुछ दिन पहले कुछ दिन यार काफी दिन पहले एक गेम के बारे में बताये थे जिसका नाम था Command & Conqueror Legion जिसके लिए मैं तो बिल्कुल भी एक्साइटेड नहीं था और अब भी नहीं हूँ उसका अगर रिजन पूछोगे ट्रिलर देख लो आपको पता चल जाएगा लेकिन इस गेम का क्लोस बीटा टेज जो है आईवेस डिवाइस यूजर के लिए सुरू हो चुका है Android के लिए कोई भी अभी फिलाहल अपडेट नहीं है लेकिन पता तो है फ्यूजर में जरूर रिलीज हो जाएगा अब कब रिलीज होगा इसके पर अपडेट आना बाकी है तो मुझे अब लोग फटा-फट से कॉमेंट करके बताओ क्या इस गेम के लिए थोड़ा सभी एक क्योंकि अगर आप फाल लाइट 84 गेम को खेलते हो आने वाले अपडेट का इंतजार कर रहे हो तो यह अपडेट जो है इस गेम का अब तक का सबसे बड़ा अपडेट हो सकता है और देखा जाए तो दूजर 24 का यह पहला अपडेट भी होने वाला है तो डेबलपर पूरा पूरा ट्राइ करेंगे इसे बड़ा बनाने की तो फिलहाल लेक्स निकल के आ चुका है कि नेक्स्ट अपडेट में हमें क्या-क्या नया देखने को मिलेगा गेम में पिक्चर आउन स्किन आप देख पा रहे हो अगर आपको पढ़ना है सभी फीचर्स के बारे में आराम से पढ़ लो लेकिन आपको सौट में समझा देते हैं इस अपडेट में सबसे मेजर जो फीचर्स होगा एक नया बैटल रॉयल का मैप जिसका नाम होने वाला है सुन्दर रियलम उसके अलावा और एक मेजर फीचर्स इन्होंने अनौन्स कर चुके हैं अभी के लिए गेम में स्कौर्ड मैच और डूओ मैच है लेकिन इसके बाद जो अपडेट आएगा बताए जा रहा है त्री पर्सन मैच मेकिंग भी बैटल लॉयल मोड में हम खेल पाएंगे यानि तीनों दोस मिलके हम भसन मचा सकते हैं गेम में हिरोस के स्किल को एज़ेस्ट भी किया जाएगा उसके अलावा बहुत सारे हीरोस को अभी फिलहार री मोडियूल कर रहे हैं तो नेक्स्ट अपडेट में दो और ने हीरोस को री मोडियूल करेंगे जिसमें से आएगा मैगी और वच्मेंड डुक साइड और भाव के स्किल को भी रीमेट करेंगे सूटिंग पॉफॉमेंस को अप्टिमाइज किया जाएगा सभी वेपन्स के लिए और आखिर में इन्होंने बता हैं मैसिव इबेंट्स आने वाला हैं और बहुत सारे वेनिवीट्स और रिवोर्ड्स भी हमें मिलेगे तो नेक्स्ट अपडेट कब आएगा इसके उपडेट आना तो बाकी है लेकि करके जरू बताना तो इसके साथ आज की छोड़े से पंचायत को यहीं पर समाप्त करते हैं इसके अलावा भी और भी काफी सरे अपडेट से जैसे की अल्टिमेट का ड्राइविंग सिमुलेटर टू भी लाउंच हो चुका है उसका गेमप्ले साइध आपको साम तक मिल जा सकते हो आने वाले इसी तरह से इंट्रेस्टिंग गेमिंग वीडियोस देखने के लिए तो चलो एर मिलता है नेक्स एपिसोड में एक फ्रेशन फाइन अपसोड के साथ तब तक के लिए गुडबाई